हेलो मेरी यूट्यूब फैमिलीज तो कैसे हैं आप लोग आशा करते हो कि आप अच्छे होंगे तो आज मैं अपने किचिन में बनाने चाह रही हो मोखनी उसके साथ बनाओंगी टमाटर और बैगन की चटनी या चोखा आप जिसे जो भी चाय कहना कह सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हम बैगन और टमाटर ले लेंगे क्योंकि चोखा जब तक तयार होगा तब तक हम अपने मोखनी के लिए यानि सत्तू पराठा के लिए भी सारी तयारी कर लेंगे तो बैगन को मैंने ले लिया और उसमें बीच से चीरा लगा दिया है क्योंकि चीरा लगाने से अच्छे से पकता है बैंगन और ये भी पता चलता है कि अंदर में कीड़ा वगेरा तो नहीं है और उसमें न जितनी हरीमेच आप चाहें मतलब जिस अनुसार आप तीका खाते हूं मैंने दो ही छूटी-छूटी हरीमेच डाली है और पांच-छे लासन की कलियां डाली है उसके अंदर ताकि वो अच्छे से पक जाए और चाह टमाटर भी ले लिया है आप को एंटिटी अपने हिसाब से ले लें मैं तवे पर पका रही हूं तो जो हम लेंगे ना बैंगन और टमाटर उसको अच्छे से दो लेंगे उसके बाद ही कट करेंगे और उसके बाद उसमें तेल है ना सरसो का तेल लगा के तवे पर डालेंगे तो ऐसा करने से बहुत अच्छे से पक के तयार होता और इसके छिलके हैं वो मतलब बहुत असानी से उतर जाते हैं और इसको व्हरी मिर्च अब दियों कि तुल्ड को कि divert आल देंगे चार कि शचिंदाई मिर्च ma affairs के काटक फारफ किलिए फीलिंग कि तयारी किर लेंगे तो इसके लिए दो मिडिम साइज के प्यास को बिलगे लवें किलियों को बारिक काट लिया आदरक के टुग्डे को भी पारिक काट लिया है अड़ा नीबू है एक हरी मिर्च को मैंने काट लिया है और अब एन!" आदरण ने नमें नीबू है अगर आप ज्लादा थीखा खाते हो मेरे बच्ची भी खाएंगे, इसलिए मैं कम तीखा बना रही हूँ और इसी वक्त सारा कुछ डालेंगे नीबू छोड़के और इधर हमारा देखे इस बीच में ना हम इसको भी देखते रहेंगे अपने चोखे को यानकि बनने वाले चोखे को बैंगनों टमाटर को देखते रहेंगे ताकि वह एक साइट से ज्यादा जल न जाए और इधर सार चीज डालने के बाद हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे अपने हाथों की मदद से और फिट डालेंगे सरसो का तेल और स्वाद अनुसार नमक अगर आप आटे में भी नमक डालना चाहते हो तो आप इस वक्त उस तरह से नमक डाले ताकि आटे के साथ वह एड़जस्ट और वो मुठला सा बनने लगे उसके बाद हो गया हमारा मालो फिलिंग तयार होगी इदर इसको भी देख लेंगे इदर देखे हमारा जो बैगन टमाटर है वो पक्चुकर बहुत गर्म है इसलिए उसको मैंने एक बरतन में ट्रांसफर कर दिया और तब तक इदर ले लगा लेंगे आटे को हम इदर देखे तब तक हमारा बैंगर और टमाटर भी ठंडा हो गया है तो इसके लिए हम चोके की तयारी कर लेंगे इदर दन्या पत्ता मेरे पास नहीं था तो वो भी लेके आ गया है मेरे हस्बंड तो यह देखे बच्चे ने यहां लाकि दिया बागी गुड़ बगयरा मतलब और भी सामान है तो इदर देखे चोके को मैंने मतलब टमाटर बहन को पूरा मैंने चील लिया पहली चोका बोल रही हूं और इसके बाद जब यह थोड़ा कर कच्चा भी रह जाए ना तो आप इस तरह से इसको अच्छे से पका सकते हैं एक बाद डालेंगी नमक और नमख डालेंगे बाद भी इसको एक स्मय चलाएंगे अच्छे से बल डालेंगे sarso का तेल विलाकुल लास्ट बेसर्व का टेल डालेंगे क्यूंक्यीं कच्चा कच्चा सचा ही सरसो का टेल का तेसित आना चेसमे इस वक्त आप यहां पे प्याज भी डाल सकते हैं बारिक काटके मैंने नहीं डाला है और बाकी लहसन और मिर्ची तो हमने पहले डाल रखा था उसमें तो सफिसेंट तीखा अगर आपको ज्यादा तीखा पसंद आप इस वक्त भी हरी मिर्च काट करके डाल सकते हैं तो यह देखिए हमारा जो चोखा है ना व और दुगना हो जाएं वहती स्वादिस्ट बनके तयार होगा अगर आप ट्राइ करते होंगे तो पता होगा और नहीं ट्राइ किया होगा तो एक बाद जरूर ट्राइ करेंगे इस वीडियो को देखने के बाद और इधर देखिए हमारा जो आटा है ना वो भी अच्छे से सेट हो गया है तो उसको भी अच्छे से हम मिला लेंगे कभी भी आटे को आप गुने न तो बिल्कुल टाइम देगे गुने ये नहीं की मतलब फटाक से गुन के तयार कर लिया थोड़ा सॉफ्ट ज्यादा सॉफ्ट होता है मतलब अच्छे से गुनने से तो यह देखिए आटा हमारा चिकना सा तैयार हो गया और हाँ, इसकी जो डो है न, वो आलू पराथा की तरह नहीं लगाएंगे, अलका से कड़क लगाएंगे, आलू पराथा में थोड़ा स्ट्थ डो लगता है मतलब आटे का, और सत्थू पराथा में हलका सा टाइट, तो इस तरह से हम क्या थोड़ा बड़ा कि डबल अकार के काटेंगे जितना बड़ा पर डोटी की लिए काटते होंगे ना मैं तो चोटी रोटी बना थे हुआ इस है प्लकुल अच्छे से पैक करें और इस तरह से हम हलके हाथ चो बेलेंगे नौर्मल रोटी से इसकी जो मुटाई होगी ना व क्योंकि बिल्कुल पतला इसको नहीं बनाएगा वरना यह तोड़ा सा कड़क बन जाएगा तो अच्छे से फिलिंग ज़्यादा भरेंगे तो थोड़ा मोटा मोटा ही बनाएगे और इस तरह से डालेंगे हम इसको तविपे और जब एक साइट पक जाएगा न तो इसको तो दूसरी साइड आप तेल लगा ले और अलटते पलटते वह इसको अच्छे से पकाएं यह जो है ना और यह देखिए इसी तरह से मैंने फटाफट बना कि सारे पड़ाठे तयार किये थे और हाँ फ्रेंट्स आपको कर मेरी यह वीडियो अच्छी लगे तो ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा सेर करना लाइक करना और में चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ब को फिर पलटके उसमें फही ओइल लगाएंगे और फिर पीछे तरब पलटके उधर भी ओइल लगाएंगे जब तक हम एक साइड अल लगाते हैं ना तेल लगाते ना यानि कि तब तक दूसरा साइड ना हमारा पक जाता और यह देखिए कितने सारे पड़ाठे बनके त यार वी थी बच्चों ने भी बहुत enjoy किया क्योंकि मेर्ची तो मैं डालती नहीं हूं यह देखे सब फटा-फट बैट के खा रहे हैं गर्मा-गर्म तो मिलते हैं आपसे नेक्ट वीडियो में एक ने राजबी के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर